जो बड़े दिनों से एक चक्कर चल रहा था, आप लोगों को पता है दिसंबर में 28 दिसंबर को कि 27 दिसंबर को ज़ारा के को पकड़ लिया गया था। ऐसे पुठे से थे, उन्होंने कहा चलो जी तुम नहीं जाओ, लेकिन ज़ारा के के पीछे फिर हम लोगों ने बड़ी मेहनत की, बड़े इधर उधर से ऊपर तले नीचे ऊपर नीचे हर जगह दाएं बाएं हर जगह से पॉलिटिशियनों से दुनिया के लोगों ने कांटेक्ट किए, तो ज़ारा के फाइनली रिलीज हो गई है और वो ऑस्ट्रेलिया आ गई है। और इस वक्त वो खैर ऑस्ट्रेलिया के एक शहर में ठहरी हुई है, लेकिन आइसोलेशन में है, क्योंकि अब कोई भी ऑस्ट्रेलिया आता है तो चौदह दिन के लिए उसको आइसोलेट होना पड़ता है। इस वक्त होटल में आइसोलेट है और क्योंकि सारा इधर उधर हुआ हुआ है, टाइम ऊपर नीचे हुआ हुआ है। मैं कोशिश करूंगा, मैंने उनसे बात करनी थी आज, वो सोई हुई थी, अभी उठी हैं मेरी स्ट्रीम शुरू होने से पहले, तो मैंने कहा आप कल ही बात करेंगे, या उनका क्योंकि टाइम टेबल सारा उल्टा पुल्टा हुआ है, कोशिश करेंगे उनको लाने की। मुझे या, मुझे हंसी आ रही है अब, बड़े लोगों ने छलांगे मारी। वो एक वो है नाई जो है, वो कहता है, उसने कोई पांच छह वीडियोस बनाए, उसने कहा हाँ देखा पकड़ी गई, मजा आया, हम तंजानिया की हुकूमत से अपील कर, उर्दू में उर्दू में वीडियो बना रहे, हम तंजानिया की हुकूमत से अपील करते हैं कि इन ब्लास्फीमर्स को सख्त से सख्त सजा दी जाए। <laughs> जैसे वो उसने एक वीडियो बनाई, कहा हम, अच्छा Twitter में, Twitter खैर उसका हमने वो सस्पेंड हो गया, Twitter पे करता होता था, वो समझता था बाकी दुनिया में पाकिस्तान की तरह प्राइम मिनिस्टर ऑफ ऑस्ट्रेलिया को टैग करने के साथ ऑस्ट्रेलियन आर्मी को भी टैग कर देता था, जैसे ऑस्ट्रेलियन आर्मी हमें पकड़ेगी, जैसे ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तान है कि यहाँ पे आर्मी आके लोगों को अरेस्ट करती है। उर्दू में वीडियो बना के कहता है प्राइम मिनिस्टर स्कॉट मॉरिसन, हम आपसे अपील करते हैं कि हारिस सुल्तान को पकड़ लें। <laughs> तो ये और अली दावा वगैरह इन्होंने बड़े शुगल लगाए, इन लोगों ने छलांगे मारी कि भाई इसने कानून तोड़ा है इसलिए पकड़ी गई। तीन चार्जेस है जो मैंने आपको बताया था, जो नहीं चार्ज हुई भी नहीं, मजे की बात, तीन बातों पॉइंट्स के ऊपर उसके उससे इन्वेस्टिगेशन हुई। पहला चीज कि भाई आपने अपना ऑस्ट्रेलियन पासपोर्ट तो ले लिया, जब आप ऑस्ट्रेलियन सिटीजन बनी तो आपने तंजानिया का पासपोर्ट सरेंडर क्यों नहीं किया, पहला पॉइंट ये। दूसरा पॉइंट, भोंडा सा पॉइंट, कि आपने जो ऑस्ट्रेलिया में तंजानिया में आके अपने खानदान वाले के नाम पे सिम कार्ड क्यों लिया, जो कि किसी को भी नहीं पता होगा। और मजे के बाद ये क्राइम नहीं है, क्राइम ये है कि आप खुद दुकान पे जाके अपने खानदान वाले के नाम पर सिम कार्ड लें। यानी अगर मैं जाऊं तंजानिया में तो मैं वहां पे जाके, अगर मेरा कोई भाई है मुदा बट, तो मैं मुदे बट के नाम की सिम निकलवा लूं अपने यूज करने के लिए, तो ऐसा भी नहीं उसने किया। तो वो ऐसे भोंडे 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 से चार्जेस है, तो उस वजह से और तीसरा सॉरी तीसरा चार्ज ये था कि उसने जो तंजानिया का सदर था उसके खिलाफ कोई बात कर दी और उसने कोई बात की थी, एक पोस्ट डाली थी कि कोरोना के चक्कर में ये क्या किस किस्म की चक्कर चल रहा है, तो उसके ऊपर उसने थोड़ी सी तनकीद की उसके ऊपर, तो ये पागल हो गए। तो अंदर से बात ये थी कि जो उधर की शिया इथनाशारी कम्युनिटी जो है उनको बड़ी तप थी इसके ऊपर, ये हिजाब को जला रही है, कभी कोई गुस्ताखी कर रही है, तो उनको बड़ी तप थी कि हमारी अपनी लड़की ऐसे है जैसे सऊदी अरब की लड़कियां निकलती हैं, जैसे वो रहाब, तो पूरे सऊदी अरब को आग लग जाती है, हमारी लड़की, हाँ हमारी लड़की हमारे हाथ से कैसे निकल गई, ये तो हमारी जूती के नीचे होनी चाहिए। तो बहरहाल तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक दो पुलिस वालों को रिश्वत दे के, वो लब, यही लगता कि वो तंजानिया भी हमारी तरह का मुल्क है, इंडिया पाकिस्तान की तरह का मुल्क है, पुलिस वाले को रिश्वत दे के उन्होंने इसको अंदर करवा दिया। और उन्होंने ये, क्योंकि ब्लास्फेमी का तो लॉ नहीं है तंजानिया में, उन्होंने कहा कि इसको वो चार्ज लगाओ सदर का, सदर के ऊपर सेडिशन, जो सेडिशन लॉ इंडिया में भी है ना, सेडिशन का लॉ लगा दो, चार्ज लगा दो इसके ऊपर। तो उन्होंने कहा कि ऐसी छोटी सी लड़की है, उसको जब मतलब चखाएंगे, छितर छितर फेरेंगे, देखते हैं क्या होता है। तो बट और ज़ारा आपको डिटेल से बताएगी इसकी सारी बात, जैसे मैंने आपको बताया, हमको वो अंग्रेजी में जाहिर बात बताएगी, उर्दू हिंदी नहीं आती उसको, तो हारिस सुल्तान को जरूर सब्सक्राइब करें, वहां पे आपको मिल जाएगा। तो उसको इन्होंने कोई बत्तीस घंटे इस तरह टेबल पे बैठाए रखा बंद कमरे में, और उससे इस तरह के फजूल फजूल सवाल पूछते रहे और चार्ज नहीं किया। तकरीबन अब ये तीन महीने ढाई महीने हो गए, दो महीने आठ दस दिन, कोई सवाल नहीं पूछा, यही बार बार पूछते रहे। फिर उसको लटकाया इधर उधर, फिर हमने ह्यूमन राइट्स वॉच ने मारी ट्वीटें, ऑस्ट्रेलियन मीडिया में आई खबरें, प्राइम टाइम खबर में खबरें आई, वहां से ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी ने उनको कांटेक्ट किया। खैर ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी ने मायूस ही किया, लेकिन बहरहाल उन्होंने कर दिया। तो एंड में हुआ गया, एंड में उन्हें पता था कि उन्होंने भोंडी हरकत की। अब किधर गए वो जो कह रहे थे कि नहीं नहीं ये चक्कर नहीं था, अब गुस्ताखी का चक्कर नहीं था, वो यही चक्कर था। और अब उन्होंने दो दो खबर, हमें ये भी पता, दो खबर पुलिस वालों को उन्होंने छुट्टी भी करा दी। पुलिस वालों ने सोचा हम सदर के नाम पे नंबर बनाएंगे कि देखो सदर सदर हम तो आपकी जिसने आपकी इंसल्ट की है हम तो उसको पकड़ रहे हैं। अंदर से उन्होंने खाए हुए थे पैसे। तो बहरहाल ये उन दो पुलिस वालों की छुट्टी भी हो गई है जिन्होंने इसको पकड़ा था और लटकाया इन्होंने। फिर बाद में इनके लिए प्रॉब्लम हो गई, पता तो इनको पहले ही चल गया था कि इन्होंने दो नंबरी की है, लेकिन बाद में हुआ ये कि उन्होंने कहा कि यार अब ये बड़ी इंटरनेशनल बिस्ती होनी है, तो इन्होंने फिर इसको रफा दफा करा के पता नहीं इसको अब देखते हैं ज़ारा क्या क्या आपको बताती है पब्लिकली। ये भी जो मैंने आपको बताया उर्दू में बताया, अंग्रेजी में शायद ना बताता। तो ये बहरहाल स्टोरी है, लेकिन जो भी है ज़ारा बाहर आ गई है और जिन लोगों को तकलीफ थी बड़ी उन सब की मुंह पे जूती पड़ी है। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।